जिस फाइटर जेट को लेकर इतरा रहे थे चीन पाक, जिसके दम पर भारत की वायुसेना को दे रहे थे गीदड़ भभकी, जिसे बता रहे थे दुनिया का बेहतरीन फाइटर जेट, म्यांमार ने उसे ही बता दिया कबाड़ा, रद्दी से कर दी तुलना। दोस्तों, रफाल जिसे दुनिया के बेहतरीन फाइटर जेट में शुमार किया जाता है, जिसका नाम सुनकर ही दुश्मन थर थर कांपने लगता है, उनके दिन का चैन और रातों की नींद उड़ जाती है, जिसे साक्षात दुश्मन का काल कहा जाता है, उस रफाल की तुलना चीन अपने जिस JF-17 fighter jet से कर रहा था, जिसे वो रफाल से भी बेहतर बता रहा था, उसकी तारीफ में कसीदे पढ़ रहा था, उस फाइटर जेट की असलियत अब दुनिया के सामने आ गई है। चीन और पाकिस्तान के संयुक्त उपक्रम को किसी और ने नहीं बल्कि म्यांमार ने ही कबाड़ करार दे दिया है। वो म्यांमार जिसे चीन ने हाल ही में इन फाइटर जेट को बेचा था, डील के वक्त चीन ने इस विमान की जमकर तारीफ की थी। म्यांमार को सब्जबाग दिखाए थे जिसकी उसने कभी कल्पना भी नहीं की थी। अपनी फितरत के मुताबिक चीन ने डील के वक्त झोला भर भर कर झूठ बोला था, म्यांमार को जमकर बरगलाया था, अपने कबाड़ फाइटर जेट को अमेरिकी विमानों से भी बेहतर करार दे दिया था। दोस्तों, आपको बता दूं कि चीन के इसी जेट के बल पर पाकिस्तान भी बल्लियां उछल रहा था। भारत को यह जताने की कोशिश कर रहा था कि अगर हिंदुस्तान के पास रफाल है तो पाकिस्तान के पास भी JF-17 है, जिसकी ताकत से पार पाना दुनिया में किसी फाइटर जेट के बूते की बात नहीं है, फिर चाहे वो रफाल हो या अमेरिका का आधुनिक फाइटर जेट। दोस्तों, अब जब इस फाइटर जेट की सच्चाई दुनिया के सामने आ गई है तो पाक और चीन मुंह छिपाए फिर रहे हैं। जिस विमान की खूबी को लेकर वो गला फाड़ रहे थे, अब उसी विमान को कबाड़ बताए जाने पर उनकी जुबान पर ताला लग गया है। अब वो इसकी सफाई में कुछ नहीं कह रहे हैं। दोस्तों, पाकिस्तान तो मजबूर है, वो तो चाहकर भी चीन के सामान को कबाड़ नहीं बता सकता है, क्योंकि उसकी रोजी रोटी चलाने वाला तो चीन ही है। अगर उसने चीन के खिलाफ कुछ बोलने की हिमाकत भी की तो अगले ही क्षण उसका दाना पानी बंद हो जाएगा और पाकिस्तान की जनता भूखों मर जाएगी। लिहाजा पाक की मजबूरी दुनिया जानती है, लेकिन म्यांमार के साथ ऐसी कोई वजह नहीं थी, इसीलिए उसने चीन के दावों की हवा निकालने में जरा भी देरी नहीं की। मतलब जिन युद्धक सामानों के दम पर चीन भारत को धमकाता है, अमेरिका को आंखें दिखाता है, असल में वो सब रद्दी का एक टुकड़ा है और अगर जंग हुई तो चीन के ये कबाड़ उसके लिए खुद का ताबूत साबित होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चीन के ऐसे ही युद्धक हथियारों का पोस्टमार्टम करेंगे जिसके दम पर चीन उछलता रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं। कबाड़ को बता दिया दुनिया का आधुनिक फाइटर जेट। म्यांमार के बयान ने चीन के दावों की निकाल दी हवा। दोस्तों, आपको तस्वीर तो याद ही होगी जब JF-17 विमानों को अपनी वायुसेना में शामिल कर पाक इतरा रहा था। भारतीय वायुसेना को यह बता रहा था कि हिंदुस्तान के रफाल की काट उसके पास आ गई है, लिहाजा हिंदुस्तान को किसी गफलत में नहीं रहना चाहिए। लेकिन म्यांमार के एक बयान ने पाक के सारे दावों की हवा निकाल कर रख दी है।
दरअसल म्यांमार ने चीन और पाकिस्तान के संयुक्त उपक्रम JF-17 विमानों को रद्दी का टुकड़ा करार दे दिया है। जी हां, सही सुन रहे हैं आप, रद्दी का टुकड़ा जो किसी काम का नहीं होता। आपको अपने कानों पर यकीन नहीं हो रहा होगा, लेकिन यह सच है दोस्तों। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर म्यांमार को क्या जरूरत आन पड़ी JF-17 विमानों को कबाड़ बताने की, तो वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले इस कबाड़ फाइटर जेट की जो खूबियां चीन और पाक बता रहे थे उसके बारे में आपको बता देता हूं। JF-17 thunder jet की विशेषता। दोस्तों, अगर इस फाइटर जेट की खासियत की बात करें तो J F seventeen thunder fourth generation का मल्टी रोल एडवांस्ड एयरक्राफ्ट है। बेहद कम वजन के साथ हर मौसम में काम करने के लिए अनुकूल है। यह हवा से हवा और हवा से सतह पर हमला करने वाला मल्टी रोल लड़ाकू विमान है। इसमें दुनिया की सबसे advance airborne electronically scanned array radar और P L fifteen B V R missile होने का दावा किया जा रहा है, जिसकी रेंज सबसे अधिक और सबसे लंबी है। दोस्तों, इस विमान को पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स और चीन में चेंगदू एयरक्राफ्ट इंडस्ट्री कॉरपोरेशन ने मिलकर तैयार किया है। दोनों देशों ने मिलकर लेटेस्ट लड़ाकू विमान बनाने की एक परियोजना शुरू की थी और साल 2003 में पहला JF-17 प्रोटोटाइप विमान बनाया। पाकिस्तानी वायुसेना ने 2010 में पहले JF-17 को अपने स्क्वाड्रन में शामिल किया। उस वक्त चीन ने JF-17 thunder लड़ाकू विमान मिलने पर पाकिस्तानी अधिकारी काफी खुश नजर आ रहे थे। पाक अधिकारियों का कहना था कि इस लड़ाकू विमान के पाकिस्तान की वायुसेना में शामिल होने पर सेना को और मजबूती मिलेगी। वहीं कुछ लोग इसकी तुलना भारत में फ्रांस से मंगाए गए रफाल विमान से भी कर रहे थे। पिछले साल जनवरी में इन विमानों का प्रोडक्शन शुरू करने के मौके पर पाकिस्तान की वायुसेना के प्रवक्ता ने दावा किया था कि JF-17 thunder कई मायनों में रफाल फाइटर जेट से बेहतर होगा। ये वो विमान होगा जो रफाल का मुकाबला कर सकेगा। लेकिन अब जब म्यांमार ने इस विमान की सच्चाई दुनिया को बता दी है तो पाक और चीन के दावों की हवा निकल गई है। दोस्तों, यहाँ आपको ये जानना भी जरूरी है कि जिस रफाल से चीन अपने JF-17 की तुलना कर रहा था, आखिर वो रफाल के आगे टिकता कहां है। रफाल बनाम JF-17 thunder विमान दोनों ही फोर्थ जनरेशन फाइटर जेट हैं। दोनों में लगभग एक जैसे एडवांस रडार लगे हुए हैं। दोनों में high power data link, high technology avionics हैं। दोनों जेट आधुनिक हथियारों को ले जाने की योग्यता रखते हैं। दोनों में ही 150 किलोमीटर तक मार करने वाली वीबीआर मिसाइल है। दोस्तों, यहां सवाल ये उठता है कि अगर चीन के फाइटर जेट में भी कई खूबियां हैं तो रफाल उसके विमान से बेहतर कैसे हुआ? चलिए वो भी आपको बता देते हैं। रफाल पड़ेगा JF-17 पर भारी। रफाल दो इंजन वाला फाइटर जेट है, जबकि JF-17 में सिंगल इंजन ही है। रफाल की अधिकतम स्पीड 2130 किलोमीटर प्रति घंटा है, जबकि JF-17 की 1909 किलोमीटर प्रति घंटा। रफाल की मारक क्षमता 3700 किलोमीटर तक है, जबकि JF-17 की 909 किलोमीटर प्रति घंटा। रफाल की मारक क्षमता सैंतीस किलोमीटर तक है, जबकि JF-17 की दो हज़ार सैंतीस किलोमीटर। रफाल 24,500 किलो वजन ले जाने में सक्षम है, जबकि JF-17 ले जा सकता है बारह किलो का वजन। रफाल वजन क्षमता के कारण ज्यादा हथियार ले जाने में सक्षम है, जबकि JF-17 उससे आधे। रफाल परमाणु मिसाइलों को दागने की क्षमता से लैस है। JF-17 में क्षमता मौजूद नहीं। रफाल की ईंधन क्षमता भी JF-17 thunder विमान के मुकाबले बहुत ज्यादा है। रफाल 15.3 मीटर लंबा और 5.3 मीटर ऊंचा, जबकि JF-17 14.9 मीटर लंबा और 4.7 मीटर ऊंचा है। रफाल फाइटर जेट की विंग स्पैन JF-17 के मुकाबले कहीं ज्यादा 10.9 मीटर की है। बड़ी विंग स्पैन के कारण राफेल पहाड़ी एरिया में ज्यादा तेज टर्न लेकर प्रभावी है, जबकि JF-17 इसमें फेल है। दोस्तों, इसमें कोई दो राय नहीं है कि चीन के दावों के बावजूद रफाल उसके JF-17 से काफी बेहतर है, लेकिन अब तो म्यांमार ने चीन के दावों को ही कटघरे में खड़ा कर दिया है। लिहाजा अब चीन के JF-17 की रफाल से तुलना भी बेमानी है। लेकिन दोस्तों, यहाँ सवाल ये उठता है कि आखिर म्यांमार JF-17 को कबाड़ क्यों बता रहा है? चलिए तो वो भी आपको बता देता हूं। रद्दी है चीन का JF-17 fighter jet. JF-17 को लेकर म्यांमार ने की थी बड़ी डील। दोस्तों, चार साल पहले जिस फाइटर जेट को अत्याधुनिक बताकर चीन ने म्यांमार को बेच दिया था, असल में वो कबाड़ के डिब्बे से ज्यादा कुछ नहीं है, ये कहना है खुद म्यांमार का। म्यांमार की वायुसेना ने चीन और पाक के इस फाइटर जेट को उड़ाने से ही मना कर दिया है। वहां अधिकारियों का कहना है कि इसका रडार ही काम नहीं करता तो देश की रक्षा क्या करेगा। विशेषज्ञों का कहना है कि इस रडार की क्षमता बहुत ही खराब है और इसके रखरखाव में भी समस्या आती है। इस एयरक्राफ्ट में बियॉन्ड विजुअल रेंज यानी बीवीआर मिसाइल या फिर हवा में दुश्मन का पता लगाने वाली इंटरसेप्टर रडार भी नहीं है। myanmar air force के एक पायलट की माने तो वेपन मिशन मैनेजमेंट कंप्यूटर में खराबी आने की वजह से बीवीआर मिसाइल भी लॉन्च जोन में फुस हो जाती है। जेट का एयर फ्रेम भी कभी भी खराब हो सकता है। इसके विंग टिप्स और हाई पॉइंट्स भी खामियों से भरे हुए हैं। म्यांमार वायुसेना के पूर्व पायलटों ने तो ये भी कह दिया है कि JF-17 जेट इतने सक्षम नहीं है कि देश की हवाई रक्षा क्षमता को मजबूत कर सकें। वहीं म्यांमार की वायुसेना ने भी JF-17 लड़ाकू विमानों के ढांचे में खराबी आने की वजह से उड़ाने से ही मना कर दिया है। म्यांमार ने इन जेट्स को फिलहाल अनफिट करार देकर जमीन पर ही खड़ा रखने का फैसला किया है। मीडिया में आ रही रिपोर्टों की माने तो म्यांमार के पास ऐसी तकनीकी विशेषज्ञ नहीं है कि वो इस जेट में आई खराबी को ठीक कर सकें। म्यांमार ने चीन से 16 JF-17 खरीदने की डील साल 2016 में की थी, लेकिन उसे यह नहीं पता था कि उसका यह आधुनिक लड़ाकू विमान कबाड़ निकलेगा। इस विमान की तकनीकी खराबियां म्यांमार के लिए सिरदर्द बन गई हैं। दोस्तों, बता दूं कि म्यांमार ने चीन को हर जेट के लिए 25 मिलियन डॉलर की मोटी रकम दी थी। पहले छह जेट म्यांमार को साल 2018 में मिले थे। बाकी ये 10 जेट्स के बारे में कोई भी जानकारी दोनों देशों की तरफ से नहीं दी गई है। इस डील के साथ ही म्यांमार दुनिया का वो पहला देश बन गया था जिसने China-Pakisan की तरफ से तैयार इस जेट को खरीदा था, लेकिन अब यह उपलब्धि उसके लिए सिर का दर्द बन गई है। लिहाजा अब उसने इसे दूर करने का फैसला किया है।
सूत्रों की माने तो म्यांमार चीन से बाकी विमानों की डील कैंसिल भी कर सकता है। दोस्तों, म्यांमार के इस दावे से साफ है कि चीन हथियारों के नाम पर केवल कबाड़ बनाता है और जंग में भारत के युद्धक हथियारों के आगे उसके हथियार फिसड्डी साबित होंगे। लिहाजा भारत को सीमा पर चीन को सबक सिखाने की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए और अपने रणबांकुरों को खुली छूट दे देनी चाहिए, जिससे कि चीन से पुराना हिसाब किताब चुकता किया जा सके और उसे उसकी असल औकात बताई जा सके। दोस्तों, क्या आप इस बात से सहमत हैं? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। जय हिंद, जय भारत।